इधर तो देख, थोड़ा सा मेरे साइड आ जा, थोड़ा सा जा।
आप बताओ ना आप क्या कर रहे हो?
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज मेरे साथ आ गया है Golu
देखिए as a driver.
as a driver. Golu आया है। मैंने कल बताया था आप लोगों को कि बच्चों ने ही अपॉइंटमेंट लिया था एक doctor का, जो हमारे पास के एरिया में है, हमें पता नहीं था, गूगल से नंबर वगैरह लिया। वहाँ से सेकंड ओपिनियन के लिए आए हम लोग, जहाँ इलाज तो चल ही रहा है वहाँ कुतुब मीनार के पास महरौली हॉस्पिटल से। बट यहाँ पे हमने सेकंड ओपिनियन के लिए अपॉइंटमेंट लिया था और अभी जाके हमारा नंबर एक दो के बाद ही आएगा मेरे ख्याल से। साढ़े बारह का अपॉइंटमेंट था, अभी हो रहे हैं, साढ़े बारह हो गए। तो जब doctor बुलाते हैं तो चलते हैं अंदर, उनसे ये पूछेंगे कि जो कल अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट आई है उसमें तो है ही गांठें, तो आगे हमें क्या करना चाहिए। बस उनकी राय लेनी है, फिर मिलते हैं आप लोगों से, क्या कहती है वो सब आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बने रहिए हमारे साथ एंड तक। और सबसे पहले हमारा यहाँ पे बीपी, शुगर और वेट चेक हुआ। doctor के पास ज़्यादा रिकॉर्ड तो नहीं कर पाई क्योंकि बहुत सारी बातें हो गई थी और अच्छा नहीं लगता कि पहली बार जाओ और वहीं पे करने लगो। बट नेक्स्ट टाइम कभी होगा तो मैं ज़रूर आप लोगों को दिखाऊंगी, बहुत ही अच्छी doctor थी।
Knock knock I know you all are missing me so much मैं आजकल वीडियो में तो दिख नहीं रही हूँ क्योंकि मम्मी तो चली गई है घर। तो मैं आ गई हूँ इस वीडियो के बीच में ही ताकि आप सभी के साथ खूब सारी बातें कर सकूँ। बेसिक स्किन केयर कैसे करेंगे इस ठंड में? इस ठंड में जो भी स्किन का ग्लो है, वो तो चला जाता है लिटरली चला जाता है। तो कैसे करेंगे स्किन की केयर और कहीं जाना है बाहर तो क्या लेयर्स पे लेयर्स लगाएँगे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो मैंने मंगाया है बहुत ही एक स्पेशल चीज़ Mamaearth से दो चीज़ें मंगाई हैं। तो चलिए शेयर करती हूँ मैं आप सभी के साथ। यहाँ पे मैंने मंगाया है हाइड्रा ग्लो सीसी सेरम कि ये क्या है, हम जब स्किन केयर करते हैं सेरम लगाते हैं पहले फेस वॉश करने के बाद। जैसे कि अभी मैंने कुछ भी नहीं लगा रखा है, कुछ भी नहीं लगा रखा है, सिर्फ और सिर्फ फेस वॉश किया है और यहाँ पे बैठी हूँ आप सभी के साथ। तो फेस वॉश के बाद हमें क्या करना होता है, पहले तो सेरम लगाना होता है, फिर मॉइस्चराइजर लगाना होता है, फिर जाके कहीं आप सनस्क्रीन लगाओ और उसके ऊपर से आप फाउंडेशन लगाओ। जब आप बाहर जाते हैं फाउंडेशन घर में तो नहीं, बीबी क्रीम लगा लेते हैं, सीसी क्रीम लगा लेते हैं, ऑल इन वन मिक्सचर। आपको इतना इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, इतना तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। तीन शेड्स में आप सभी के पास अवेलेबल है Mamaearth का hydra glow CC serum. Yes, और तीन शेड क्या क्या है, तो पहला है वनीला, दूसरा है पीच और तीसरा है हनी। इसमें आपको मिलेगा सेरम, यस, इसमें मिलेगा आपको मॉइस्चराइजिंग एजेंट, यस, मॉइस्चराइजर लगाने की भी जरूरत नहीं है। इसमें है CC complexion which is covering your foundation details, foundation जो भी है लगाने की जरूरत नहीं है, इसमें है। और सनस्क्रीन भी एस पी एफ थर्टी के साथ, सनस्क्रीन भी लगाने की जरूरत नहीं है। आप बाहर जाइए, बेझिझक जाइए, कैसे भी जाइए, और ठंड में जो डलनेस हो गई है ना उसे ज़रूर कवर अप कर लीजिए। ये देखिए तीनों मैं लगा चुकी हूँ। फर्स्ट है वनीला, सेकंड है पीच, तीसरा है हनी। तो आप सभी भी अपने शेड के अकॉर्डिंग मंगा सकते हैं। तीनों को ब्लेंड करके देखिए कितना ही अमेजिंग है।
बहुत जल्दी ब्लेंड हो जा रहा है, बहुत लाइट टेक्सचर है। मैं तो अमेज हूँ मतलब जिसको बीबी क्रीम अच्छी लगती है ना, ये लगा लोगे ना बीबी क्रीम भी फेल है। मुझे तो ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैंने मंगाया है। आप सभी को भी मंगाना हो तो ज़रूर चेकआउट करें डिस्क्रिप्शन बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं सारे प्रोडक्ट्स के लिंक दे दूँगी। आप सभी चेकआउट कर सकते हैं डायरेक्टली उस लिंक पे क्लिक करके। लिंक देने का यही एडवांटेज होता है। और आप सभी को Mamaearth के products Amazon Flipkart Nykaa Myntra Purplle पाँच पाँच वेबसाइट्स पे अवेलेबल हैं। आप जाइए चेकआउट करिए। खुद भी आप सर्च कर सकते हैं हाइड्रा ग्लो सीसी सेरम आप सभी को मिल जाएगा। खुद आप यूज़ करके बताना मुझे कि कैसा लगा आप सभी को। सिर्फ़ मेरे ही बताने से काम नहीं चलता ना, आप सभी भी मंगाइए, इतना भी बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, बहुत ही पॉकेट फ्रेंडली है। और अगर आप सभी को कूपन कोड यूज़ करना हो तो मेरा ज़रूर कर सकते हैं COOKS2024 जिससे आप सभी को 20 परसेंट इस पर ऑफ़ भी मिल जाएगा। तो किस बात की देरी है, ज़रूर मंगाइए hydra glow CC serum foundation और ज़रूर मुझे बताना कि कैसा लगा। Mamaearth के जो प्रोडक्ट्स हैं वो आपको ऑफलाइन भी देखने को मिलते हैं। कहीं भी ऑफलाइन अगर आप सभी को स्टोर पे दिखे Mamaearth का प्रोडक्ट तो मेरे इस वीडियो के नीचे ज़रूर कमेंट करके बताएँ कि हाँ आपने ऑफलाइन प्रोडक्ट्स भी Mamaearth के देखे और साथ ही साथ इनका website है, इनका खुद का app भी है, आप इंस्टॉल करके वहाँ से भी मंगा सकते हैं। और हर जगह coupon code which is cooks twenty twenty four applicable है, ज़रूर लगाइए किसी भी प्रोडक्ट पे Mamaearth के और ट्वेंटी परसेंट ऑफ़ पाइए। यस Mamaearth जो है वो है प्लास्टिक पॉजिटिव ब्रांड, जिसका मतलब है कि जितने आप प्लास्टिक के प्रोडक्ट्स यूज़ करेंगे, इनके प्रोडक्ट यूज़ करेंगे, प्लास्टिक यूज़ हुआ है, उतने ही ट्रीज़ प्लांट हो जाएँगे। तो बेझिझक मंगाइए, इन्वायरमेंट फ्रेंडली है और साथ ही साथ ये है पैराबीन और सल्फेट फ्री प्रोडक्ट्स, तो आपके स्किन के लिए भी बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं है। तो आप सभी बेझिझक मंगा सकते हैं Mamaearth के कोई भी प्रोडक्ट मेरा कूपन कोड यूज़ करके which is cooks twenty twenty four.
और यहाँ पर आ गई हूँ मैं doctor के पास से। इतना सही लगा ना इस doctor के पास जाके कि पूछो नहीं। और इसको दिखाती हूँ मैं क्या ये कर रहा है। आप लोग पागल तो कहते ही है, ये सच में पागल है।
<laughs> पागल नहीं मेरे बाल ऐसे ही हो रखे हैं अभी तक मैं नहाया नहीं हूँ।
हाँ मैंने स्वेटर चेंज कर लिया था तो यही रखा हुआ था।
गाइस <laughs> मम्मी का
ये स्वेटर पहन लिया इसने, क्योंकि अभी नहाया नहीं है ये, मेरे पीछे ही लगा हुआ था और करीब तीन बज रहे हैं अब, है ना?
हम्म।
कोई बात नहीं।
doctor ये बहुत अच्छी थी हमारी। बहुत अच्छी doctor थी। इन्होंने हमें बहुत अच्छा कंसल्ट किया और मतलब बता दिया कि एश्योर कर दिया कि हाँ आप सही हो जाओगी एक्स डी आर तक नहीं जाओगी एम डी आर ही रहेगा आपको और एम डी आर के बाद आप सही हो जाओगे। और बोला है डाइट अच्छी रखने के लिए प्रोटीन डाइट लेने के लिए। मैं नहाने जा रहा हूँ अब और मम्मी आगे का बात बताएँगी।
आगे का बात और सुन तो इधर आ इधर आ। मेरे बारे में क्या बोला doctor ने, ये तो बता।
<laughs> मेरे वाले में क्या बोला वो बताओ।
हम्म।
उसने भी ये बोला कि आपका बेटा बहुत अच्छा है।
बहुत अच्छा है।
हाँ बेटा बहुत अच्छा उसको क्या पता अंदर का पागल है। ऊपर से अच्छा दिखता है, अंदर से पागल है है ना?
हाँ।
तो बताओ।
और आपको बोला कि हम्म, बहुत बोल्ड है है ना?
हाँ।
इतनी सारी दवाइयाँ खाने के बाद भी खड़ी हैं अपने पैरों पे।
ऐसे नहीं, हिम्मत चाहिए भाई।
हिम्मत चाहिए भाई।
भाई बेटा, तेरी मम्मी तेरी मम्मी बहुत हिम्मत वाली है।
साइक्लोसेरिन तीन तीन। आप ही बता दो।
एक्सप्रेशन के साथ बता, मैं बता रही हूँ एक्सप्रेशन हिम्मत चाहिए।
और मेरा क्या बताया था? कैसे बताया था?
बहुत अच्छा बेटा है आपका, बहुत अच्छा।
बहुत सीधा आपका बेटा जैसे बहुत।
आजकल बहुत सीधा, मैंने कहा सीधा नहीं है तो ये बहुत जलेबी की तरह आपको नहीं पता इसकी हरकतें, मुझे पता है है ना?
हम्म, कुछ नहीं बताई नहीं।
तो यही सब हुआ, doctor बहुत अच्छी थी। अब ये था मेरा कि मैं, और उन्होंने ये भी बताया कि अब नहीं जाना है आपको उस हॉस्पिटल में, आप तीन महीने तक, क्योंकि अब मेरी जो चीज़ है गांठ अभी तक घुली नहीं है, गायब नहीं हुई है, आप कह सकते हैं कि वो है ही, थोड़ा इधर इधर थी, अब इधर आ गई है है ना? तो वो छोटी बड़ी छोटी बड़ी है, मगर उन्होंने बोला है तीन महीने तक आप यही दवाइयाँ खाओ, फिर से मैं अल्ट्रासाउंड कराऊंगी, और छः महीने तक दवाई खाओ, तीन महीने बाद फिर से अल्ट्रासाउंड कराऊंगी, और हिम्मत नहीं हारनी है, यही सब कहा।
तीन ही छः बोला है। छः। हम्म हम्म।
दूसरी बात उन्होंने बहुत सारी चीज़ें उनको भी आश्चर्य लगा कि आज तक आधा घंटा पूरा हमसे वो बात की है उन्होंने, क्योंकि केस समझने में भी 2015 से अभी तक कुछ मैं भूल रही थी, कुछ मैं मुझे याद था, ये मुझे पागल बना रहा था।
सही था बीस तीस मिनट लगे। बीस तीस मिनट। टाइम है। मैं कुछ नहीं आप खुद
तो वो मेरी सिचुएशन को समझ रही थी, ऐसा नहीं है, उनको पता है कि मेरी यादाश्त में थोड़ा थोड़ा ना अब कुछ होने लगा है, बोलते बोलते ही मैं भूल जाती हूँ कि मुझे बोलना क्या है। तो ये हो गया। सेकंड थिंग कि उन्होंने ये आ, कहा कि आज तक अभी तक किसी ने अल्ट्रासाउंड क्यों नहीं कराया था, ये तो हर बार होना चाहिए था। मैं यहाँ पे हर doctor को 2015 से बोलूँगी, एफ एन ए सी कराते थे, अल्ट्रासाउंड नहीं कराते थे। अल्ट्रासाउंड कराने में पता नहीं क्या थी। और आश्चर्य की बात, गवर्नमेंट वाले doctor ने मुझे पिछले हफ्ते बोला कि अल्ट्रासाउंड कर, नहीं करेंगे। मैंने कहा नहीं, मैं तो जाऊंगी ही नहीं जब तक आप वो नहीं करोगे, और मैं दवाइयाँ नहीं छोड़ सकती, मैं तो खाते रहूँगी। मेरे को ये चाहिए कि मेरे को अंदर से ये गांठें ख़त्म हो गई हैं, और जो वो है भी कोई एक्टिव ना होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, खराबी नहीं होनी चाहिए गांठों में, है ना।
सांस ले लो।
तो दूसरा उन्होंने कहा कि ठीक है अल्ट्रासाउंड कर देते, और जब कल रिपोर्ट देखी ना तो गांठ तो थी, तो कल क्या कह रही हैं, पिछले बार का अल्ट्रासाउंड दिखाना। मैंने कहा मैम आप लोगों ने कभी किया मेरा अल्ट्रासाउंड? वही चीज़ ये doctor भी बोल रही थी कि आज तक अगर अल्ट्रासाउंड नहीं हुआ है तो सारे डॉक्टर्स की कमी है, ये आपकी कमी नहीं है, आप चिंता मत करो, ठीक हो जाएगा, और बस डाइट अच्छी रखो।
डाइट अच्छी रखो।
ओह नहीं, इसको नहीं दिखाऊंगी, है ना।
डाइट अच्छी रखो।
तो डाइट अच्छी ही है, नाश्ता मैं करके गई थी और अब जाके लंच करूंगी।
गुड मॉर्निंग, ये नेक्स्ट डे की क्लिप है। कल मैं कुछ भी रिकॉर्ड नहीं कर पाई क्योंकि ना आई वहाँ से, खाना पीना खाया, सब कुछ हुआ, उसके बाद मैं सो गई। सो गई तो शाम हो गई, शाम हो गई, उसके बाद कुछ रिकॉर्ड नहीं किया, ध्यान नहीं रहा। दूसरा फटाफट फटाफट करने लगते हैं ना तो ये रिकॉर्डिंग का ही चक्कर नहीं हो पाता है क्योंकि इसको वो करने के लिए थोड़ा सा हमें अरेंज करना पड़ता है और ये सब। तो उसके बाद शाम को जब उठी थी ना तो मैं एक कुहू का स्वेटर बना रही थी, वो पूरा हो गया था परसों नरसों, दो तीन दिन से वो रखा हुआ था सिलने के लिए। तो ये मैंने सिला है, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कैसा लग रहा है, आप लोग बताना। देखिए ये वाला स्वेटर है, अभी ना फिनिशिंग बाकी है, जैसे ये थ्रेड वगैरह है यहाँ पे, ये वाले ऊन जो है अंदर वाला है, ये जो हम लगाते हैं, ये सब मुझे अरेंज करना है। मतलब इसको सेट करूँगी, इसमें बटन्स लगाऊँगी। आप लोग बताना मेरी कुहू कैसी लगेगी ये स्वेटर पहन के। और ये है स्वेटर का फुल लुक। कुछ कुछ गड़बड़ लग रही है मुझे, बट ठीक है। आ, कहते हैं हाथ से बुना हुआ स्वेटर तो जैसा भी हो अच्छा ही लगता है। तबीयत ख़राब रहती है, मन नहीं करता रहता, मगर मुझे बुनने का मन ज़रूर करता है, तो मैं कुछ भी नहीं करती। रात रात को ना बुनती ही रहती हूँ मैं, दो दो बजे तक, ढाई ढाई बजे तक ऐसे हो जाता है। कभी कभार नींद नहीं आती तो मैं ये बुनने का काम करती हूँ। और ये देखिए फुल लुक। अरे भाई, अरे भैया, हाँ ये ऐसे करके मैं दिखाती हूँ आपको। आप लोग बताना कि कैसी लग रही है कुहू, कुहू का स्वेटर कैसा लग रहा है आप लोग ज़रूर बताइएगा। और पहनेगी भी तो फिर फ़ोटो डालूंगी, और इसके साथ मैं रील भी बनाने वाली हूँ। मेरा भी मन कर रहा था कि एक उसकी मम्मी के लिए ना ऐसा बनाऊँ और दोनों माँ बेटी का सेम सेम हो जाएगा। कोशिश करती हूँ अगर हो पाया, क्योंकि कुछ चीज़ें इसमें मुझे पता नहीं है, मम्मी से पूछूंगी कि बड़ों का कैसे बनेगा, कितने फंदे और कैसे कैसे जालियाँ पड़ती हैं इसमें। बच्चों का तो पता है, कई सारे बना लिए और कुछ नहीं आता है तो मम्मी से पूछ लेती हूँ, और बड़ों के लिए नहीं पता। बड़ों का हालांकि मैंने स्वेटर बनाया था कल, हॉस्पिटल भी गई थी, जो उन doctor के पास गई थी, तो मैंने अपना वाला ही पहना था, बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब मगर वो डिज़ाइन ही नहीं याद है मुझे, क्या ही बताऊँ, बहुत ही ईजी था बट अभी ध्यान नहीं है। तो यही सारी चीज़ें थी। doctor के पास से जब आए तो बहुत अच्छा लगा उनसे मिलके, क्योंकि ऐसा doctor ना हमने देखा ही नहीं था। एक तो हमारे गोपाल झा भी बहुत अच्छे हैं, गोपाल झा हमारे फैमिली doctor हैं, वो भी अच्छे हैं, बट उन्होंने भी मेरा अल्ट्रासाउंड नहीं कराया था, ना फर्स्ट टाइम और ना ही सेकंड टाइम। थर्ड टाइम की तो बात ही मत पूछो ना, थर्ड टाइम कराया उन्होंने, ये भी बात है। सबसे पहले मैं जब प्रॉब्लम होती है मेरी बॉडी में तो मैं उनके पास ही जाती हूँ, तो यही चीज़ें थोड़ी सी दिक्कत की बात है, डॉक्टर्स नहीं समझते हैं, आपको पता है। जबकि अल्ट्रासाउंड में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होती इंसान को, ना पेन होता है ना कुछ, और ना ही हार्मफुल होता होगा, है ना, मुझे जहाँ तक लग रहा है। और जो F N A C test होता है ना, एफ़ एन ए सी, वो आप मैं बता नहीं सकती वो कैसा होता है, कितना पेन होता है उसमें। सेकंड टाइम मेरे साथ अंकल जी गए थे और अंकल जी वहाँ पर उनको फिट्स आ गए थे जब मेरा ये टेस्ट हो रहा था, तो मैं ठीक थी। तो अंकल जी को एकदम से चक्कर आया, वो बैठ गए, क्योंकि उन्होंने जो प्रोसीजर देखा ना तो उनसे रहा नहीं गया। तो मतलब कम से कम उनको आधा घंटा लगा सही होने में और आने में मेरे साथ। तो यही सारी चीज़ें थी। ब्लॉगिंग नहीं हो पा रही है, थोड़ी ठंड कम हो जाए तो आपके लिए और भी अच्छे अच्छे कंटेंट लाने का कोशिश करूँगी, किचन से रिलेटेड भी। और अभी तो जितना ही हो पा रहा है मैं बैठी रहती हूँ, कुछ मैं गूगल पे अपनी फ़ोटोज़ वगैरह देखती हूँ, कुहू के साथ देखती हूँ तो वही शेयर करती हूँ, कोशिश करती हूँ। आज थोड़ा सा मौसम ठीक हुआ है, कपड़े वगैरह धोने हैं, तो ये सारी चीज़ें करके नाश्ता पानी हम लोगों का बन चुका है, हुआ किसी का नहीं है, अब होना स्टार्ट होगा। तो मैंने सोचा एडिट कर लिया जाए, तो यही सारी चीज़ें कर रही थी। तो सोचा थोड़ा सा बात आप लोगों से कर लूँ, क्योंकि आप लोग इतनी ज़्यादा प्रे करते हैं मेरे लिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे। क्योंकि कल जो मैंने एक व्लॉग डाला था हॉस्पिटल वाला, तो उसमें बहुत कमेंट आए भर भर के, मैंने सबको लाइक किया है दिल से, सभी के लिए थैंक यू. और जिन्होंने नहीं भी किया है, मैं जानती हूँ, मैं भी बहुत सारे व्लॉग देखती हूँ, दूसरों दूसरों के वीडियोस देखती रहती हूँ, मगर कमेंट कर नहीं पाती, मन में रह जाता है क्योंकि इतना टाइम नहीं रहता और आदत नहीं है कमेंट करने की इतनी ना, आप लोग समझ सकते हैं आई होप। तो यही थी छोटी सी वीडियो, आप लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और शेयर करिए, और नए हैं अगर चैनल पे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जल्दी से एक लाख तो कंप्लीट कर दीजिए, इतने साल हो गए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।